नमस्कार, स्वागत है आप सभी का AB star news में। मैं हूं आपके साथ जुबैर चौधरी। वक्त तो चला आपका उत्तर प्रदेश का, जहां सबसे पहले बात करेंगे बाराबंकी की। बता दें कि बाराबंकी के लोधेश्वर महादेव में कांवड़ यात्रा की धूम देखने को मिली है। तो सावन के महीने में कांवड़ यात्रा की धूम देखने को मिल रही है, जहां बाराबंकी के प्रसिद्ध लोधेश्वर महादेव मंदिर में सावन के इस पावन महीने में कांवड़ यात्रा चल रही है, जिसको लेकर प्रशासन मुस्तैद नजर आ रहा है। और योगी सरकार के निर्देश पर अपर पुलिस महानिदेशक डी एम और एस पी ने कांवड़ यात्राओं पर पुष्प वर्षा की है, जहां सब ने मिलकर कांवड़ियों पर फूल उड़ाए।
आज माननीय मुख्यमंत्री जी के निर्देश के, के क्रम में कांवड़ यात्रियों और जो हमारा सावन मास जो चल रहा है तो उसमें सोमवार के दिवस महादेवा मंदिर पर पुष्प वर्षा पहली बार बाराबंकी में की गई है। इससे भक्तों में काफ़ी हर्षोल्लास है और माननीय मुख्यमंत्री जी का मैं पूरे बाराबंकी की तरफ से हार्दिक शुक्रिया और शुभकामनाएं कि इस प्रकार का प्रयास पहली बार यहाँ पर किया गया।
वेटन में बात कर लेते हैं बुलंदशहर की, जहां सीमा हैदर केस में की नई खबर सामने आई है। इस दौरान सचिन की निशानदेही पर छापेमारी की गई है। तो बुलेटिन में आप बात कर लेते हैं सीमा हैदर की, जहां सीमा हैदर केस से जुड़ी नई खबर सामने आई है। जांच एजेंसी ने सचिन मीणा की निशानदेही पर जन सेवा केंद्र पर छापा मारा, जहां से कुछ दस्तावेज और लैपटॉप जब्त किए गए हैं। बता दें कि अहमदगढ़ थाना इलाके के गंगावास गांव में सचिन की बुआ कमलेश और फूफा संतोष रहते हैं। आरोप है कि सचिन के फुफेरे भाई विनय की मदद से सीमा हैदर के आधारकार्ड में हेराफेरी की गई है। इस मामले में पुलिस की टीम जनसेवा केंद्र संचालक पवन मीणा और पुष्पेंद्र को नोएडा ले आई है, जहां सचिन के परिजनों की माने तो नोएडा पुलिस की टीम सचिन को भी साथ लेकर आई थी।
मामला कि वो दो गाड़ी आई थी यहाँ पर,
जी।
यहाँ पर भाई का दो कंप्यूटर चलाते दोनों भाई, उनको आकर तुरंत उठाया उन्होंने, नाम की मेरे को मालूम नहीं, दोनों भाई को उठाया, गाड़ी में बैठाने की, वो गाड़ी में बैठने रहे थे, धमका के उन्होंने गाड़ी में बैठाया और कंप्यूटर वगैरह उनके लाद लिए, सब सब सौदा लाद लिया, मैं कुछ ना आया मैं अंदर।
हाँ। क्या क्या नाम है इन दोनों के जो चलाते हैं? हाँ।
सचिन बैठा हुआ था में, दो दो और, और बैठे हुए सचिन के साथ में, दो तीन यहाँ पे आए उतर के नहीं गाड़ी में, दो गाड़ी थी। हाँ के दोनों भाई विरोध कर रहे थे तो तुरंत।
तो बुलंदशहर में पुलिस की बदमाशों से मुठभेड़ हुई। इस दौरान पुलिस की गोली लगने से एक बदमाश घायल हुआ है। तो बुलंदशहर में पुलिस और बदमाशों के बीच मुठभेड़ की खबर है, जहां मुठभेड़ में बदमाश जावेद पुलिस की गोली लगने से घायल हो गया। बता दें कि बदमाश जावेद का एक साथी फरार होने में कामयाब रहा, जहां खुर्जा नगर पुलिस की बदमाशों से बरेली बरौली गांव के पास मुठभेड़ हुई थी। गिरफ्तार बदमाश जावेद पर महिला के साथ हथियार के बल पर लूट की वारदात को अंजाम देने का आरोप लगा था। वारदात के छत्तीस घंटे बाद ही मुठभेड़ के बाद घायल बदमाश को अस्पताल में भर्ती कराया गया है।
कल खुर्जा नगर पुलिस स्टेशन पे एक अभियोग दर्ज हुआ था जो पाँच सौ सत्तावन बटा तेईस, जो तीन सौ बानवे चार सौ ग्यारह, उसमें एक मुलजिम कल मौके पे गिरफ्तार हुआ था। दूसरा मुलजिम जो आ, मौके से फरार था, उसकी तलाश में हमारी टीमें लगी हुई थी। आज जैसे ही उसकी सूचना हाईवे की तरफ हुई, हमारी टीम ने उसको रोकने का प्रयास किया, जिस पे उसने पुलिस पार्टी पे फायर किया। पुलिस के जवानों ने आज आत्मरक्षार्थ उस पर फायर किया, जिस पे उसको एक गोली लगी। कल खुर्जा नगर पुलिस स्टेशन पे एक अभियोग दर्ज हुआ था जो पाँच सौ सत्तावन बटा तेईस, जो तीन सौ बानवे चार सौ ग्यारह, उसमें एक मुलजिम कल मौके पे।
तो बेटे में बात देवरिया की कर लेते हैं, जहां मत्स्य विभाग को बड़ी कामयाबी हाथ लगी है। तो देवरिया में मत्स्य विभाग की को टीम को बड़ी कामयाबी मिली है। टीम ने एक पिकअप से आठ क्विंटल के करीब प्रतिबंधित थाई मांगूर मछली को बरामद किया है, जिसे नष्ट कर दिया गया है। बता दें कि थाई मंगूर मछली पर प्रतिबंधित लगाया गया है, जहां क्योंकि इसके सेवन से कैंसर, लीवर कैंसर, चर्म रोग समेत करीब आधा दर्जन बीमारियों का खतरा बना रहता है। दरअसल ये पूरी तरह से मांसाहारी होती है, जिसके सेवन से शरीर के आर्सेनिक, लेड, कैंडी मिलियन की मात्रा बढ़ जाती है।
देखिए, जो प्रतिबंधित मछली है हमारी थाई मांगू, इसको इसका साइंटिफिक नाम है क्लेरियस गेरिपाइनस। ये जो है थाईलैंड की मछली है, अपने यहाँ की ब्रीड नहीं है और इसको पालने और पालने के लिए और मारने में पूरी तरह से प्रतिबंधित है। एन जी टी ने दो हज़ार बीस से ही इसको प्रतिबंधित कर दिया था कि इसको अपने देश में न पाला जाए या नहीं जो है इसको बेचा जाए। इससे पालने से मानव स्वास्थ्य पे काफ़ी बुरा असर पड़ रहा है। और ये मछली कल जो है सोमनाथ मंदिर पे सूचना मिली कि वहाँ पर एक पिकअप गाड़ी वेस्ट बंगाल से आई हुई है, जिसमें पूरी तरह से थाई मांगुर के सीड पूरी तरह से लदी हुई थी। लगभग उसमें आठ से दस हज़ार पीस जो है सीड उपलब्ध था। देखिए, जो प्रतिबंधित मछली है हमारी थाई मांगुर, इसको इसका साइंटिफिक नाम है क्लेरियस गेरिपाइनस। ये जो है थाईलैंड की मछली है, अपने यहाँ की ब्रीड नहीं है और इसको पालने और पालने के लिए।
तो बुलेटिन में बात संभल की कर लेते हैं, जहां सात साल के बच्चे की इलाज के दौरान मौत हुई, जिसके बाद परिजनों ने खूब हंगामा किया। इसके बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम ने अस्पताल को सील कर दिया है। तो संभल में एक सात साल के बच्चे के इलाज के दौरान मौत हो गई। ये मामला चंदौसी के Jeevan Jyoti child health care centre का बताया जा रहा है, जहां इस घटना के बाद स्वास्थ्य विभाग की टीम ने कार्रवाई की, जहां बच्चे की मौत के बाद अस्पताल संचालक फरार हो गया था, जिसके बाद मौके पर पहुंची स्वास्थ्य विभाग की टीम ने अस्पताल को सील कर दिया।
तो में बात आगरा की कर लेते हैं, जहां बदमाशों की बदमाशी का मामला सामने आया है। बता दें कि इस दौरान बाइक सवार युवक पर एक जानलेवा हमला किया। तो आगरा में बाइक सवार युवक पर फायरिंग की का मामला सामने आया है। ये खबर मालपुरा थाना इलाके के बाईखेड़ा नहर के पास की बताई जा रही है, जहां गोली लगने से युवक गंभीर रूप से घायल हो गया। जहां युवक की माने तो उसने हमलावरों से में से अपने दो सालों और एक ससुर को पहचान लिया था। कुल मिलाकर छह लोगों ने वारदात को अंजाम दिया था। जानकारी के मुताबिक घायल युवक का ससुराल के लोगों से विवाद चल रहा था, जहां मौके पर पहुंची पुलिस ने जांच शुरू कर दी है। तो बेटे में बात कासगंज की कर लेते हैं, जहां प्रशांत हत्याकांड को लेकर खूब बवाल देखने को मिल रहा है। तो कासगंज में प्रशांत हत्याकांड को लेकर परिजनों का प्रदर्शन देखने को मिला, जहां एफ I R न दर्ज किए जाने को लेकर प्रशांत के परिजनों और साथियों ने सदर कोतवाली के बाहर धरना प्रदर्शन किया और पुलिस के खिलाफ जमकर नारेबाजी की है। इस दौरान सी ओ के एफ I R दर्ज करने और कार्रवाई का आश्वासन दिया, जिसके बाद लोगों ने प्रदर्शन खत्म किया। बता दें कि सदर कोतवाली इलाके के मोहल्ला जयराम का ये मामला बताया जा रहा है, जहां प्रशांत का शव बीस जुलाई को नदरई के मथुरा कासगंज रेलवे ट्रैक पर पड़ा हुआ मिला था। जहां परिजनों का कहना है कि वो जो कप पकड़े घर में पहनकर गया था, उसके शरीर पर वो कपड़े नहीं थे और शरीर पर चोट के निशान भी मिले थे। परिजनों का कहना है कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट में हड्डी कटी नहीं बल्कि कुचली गई हुई आई है। जहां परिजनों का आरोप है कि प्रशांत के दोस्त मोहित तिवारी ने उन्नीस जुलाई की रात को फोन कर कर उसे बुलाया था और फिर हत्या करने के बाद शव को रेलवे ट्रैक पर फेंक दिया।
मेरे बेटे की हत्या हुई है। सत्रह तारीख को वो यहाँ से चला गया है सुबह ही, और हमने जिसके नाम नाम दर्ज रिपोर्ट की है वो आज खाली घूम रहा है, जबकि नाम दर्ज रिपोर्ट होने पर किसी के किसी भी आदमी को शक के बुनियाद पर उठा लिया जाता है, मगर उसको नहीं उठाया गया। इसका कारण मेरी समझ में ये नहीं आ रहा, आखिर हमको इंसाफ क्यों नहीं मिल रहा है। मैं इलाहाबाद में था, इलाहाबाद में मुझे खबर मिली सुबह सात बजे, तब मैं हाँ
और ना मोबाइल बताए ना कपड़े थे,
सुबह सुबह सात बजे सुबह सात बजे मुझे खबर मिली कि मेरे बे, मेरी बेटी को मुझे नहीं बताया गया। सुबह सात बजे हम लोग वहां से बाइक कार हम लोग कासगंज आए हैं।
तो मेरा बच्चा गया अपने काम से गया, फिर दोस्त फोन आया, मम्मी मैं दोस्त का बर्थडे मना के आऊंगा। उन्नीस तारीख को उसके मोहित मोहित तिवारी का बर्थडे था, वो बर्थडे में गया और लौट कर सुबह खबर आई, सूचना मिल गई मुझे साढ़े सात बजे कि आपके बच्चे का मर्डर हो गया। और जो कपड़े बच्चे पहन के गया था वो कपड़े नहीं थे भैया उसके बदन पर, वो बिल्कुल नग्न अवस्था में मिला भैया।
और उसकी हत्या कर दी गई भैया, उसकी और पोस्ट।
तो बुलेटिन में बात मथुरा की कर लेते हैं, जहां लापता युवक की मौत का मामला सामने आया था, जिसके बाद पुलिस ने इस गुत्थी को सुलझा लिया है। पुलिस ने इस मामले में तीन आरोपियों को गिरफ्तार भी किया है। तो मथुरा पुलिस को लापता युवक की हत्या मामले में बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने मामले का खुलासा करते हुए तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों की गिरफ्तारी जन्मभूमि लिंक रोड फ्लाईओवर के नीचे रेलवे लाइन के किनारे से की गई, जहां पुलिस कानूनी कार्रवाई में जुट गई है।
उसको क्या सफलता मिली?
और इक्कीस
उसको क्या सफलता मिली?
और इक्कीस जून को एक डेड बॉडी कृष्णा नगर बिजली घर के पास मिली। पुलिस द्वारा फोटो सर्कुलेट कराया गया और उनकी पहचान कान्हा सोनी नाम के व्यक्ति, जो रानी की मंडी गोविंद नगर के रहने वाले थे, उनके रूप में हुई। अज्ञात के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत हुआ क्योंकि परिजनों को किसी पे शक नहीं था और उनका कहना था कि इनकी किसी से दुश्मनी नहीं। इसमें अच्छा इन्वेस्टिगेशन करते हुए एस पी सिटी और सी ओ सिटी की टीम ने इंस्पेक्टर कोतवाली के नेतृत्व में सराहनीय कार्य किया है और इस घटना का अनावरण किया। और इसमें तीन अभियुक्त राहुल, मनीष और उदयवीर, राहुल जो कि थाना गोविंद नगर का रहने वाला है, मनीष जो हाथरस गेट का रहने वाला है और उदयवीर जो थाना बलदेव जनपद मथुरा का रहने वाला है, इन तीनों को गिरफ्तार किया गया है। घटना के बैकग्राउंड के बारे में पता चला तो ये पता चला कि ये सभी जो मृतक और सभी अभियुक्त हैं ये साथ बैठ के नशा कर रहे थे और नशा करने के दौरान इनमें आपस में झड़प हुई। इन तीनों अभियुक्तों ने मृतक को बिजली घर के ऊपर ठेल दिया, जहां पे उनको करंट लगा ट्रांसफार्मर से, और करंट लगने के बाद इन सब ने गला और मुंह दबा के उसकी हत्या कर दी। हत्या करने के बाद शव को बैंक कॉलोनी।
तो बुलेटिन में बात बागपत की कर लेते हैं, जहां अजीबोगरीब मामला सामने आया है। बागपत में एक मुस्लिम युवक साधु का वेश धारण कर कर भीख मांगता पकड़ा गया है। तो बागपत के सिसाना गांव में ग्रामीण ने साधु के वेश में भीख मांग रहे मुस्लिम युवक को पुलिस के हवाले कर दिया है। जानकारी के मुताबिक युवक हाथों में देवी देवताओं की तस्वीर लेकर घर घर जाकर भीख मांग रहा था। पकड़े गए युवक ने अपना नाम आमिर उर्फ रफीक बताया है। युवक बागपत के ही चांदी नगर थाना इलाके का रहने वाला है। इस मामले की जानकारी मिलने पर पहुंची पुलिस ने युवक को हिरासत में लेकर पूछताछ शुरू कर दी है।
इसका मामला ये था कि ये जिम वाली गली में जो अपना भीख मांगता हुआ पकड़ा गया है, छड़ी पे जो इसने जाहरवीर बाबा जी की और शेरा वाली माता की तस्वीर लगा रखी थी, जिसकी वजह से ये पकड़ा गया है। इसका नाम पूछा गया, इसने नहीं बताया। बड़ी कोशिश करने के बाद में इसको मंदिर में ला के बिठा दिया गया। यहाँ पे यहाँ पे इसकी वीडियो बना रखी है नाम बताने की। अपना नाम आमिर बता रहा है, बाप का नाम राजू बता रहा है और माँ का नाम कुछ ऐसे इनमें उसका मामला ये था कि।
तो बुलेटिन में बात फर्रुखाबाद की कर लेते हैं, जहां तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है। फर्रुखाबाद में तेज रफ्तार का कहर देखने को मिला है, जहां शराब के नशे में धुत रहीश जादू ने सड़क के किनारे सो रहे लोगों के ऊपर कार चढ़ा दी है और मौके से फरार हो गए। इस दौरान करीब आधा दर्जन लोग इस हादसे में घायल हुए हैं, जिनमें कई की हालत गंभीर बताई जा रही है। ये मामला फर्रुखाबाद कोतवाली इलाके के रेलवे स्टेशन परिसर का है, जहां घटना की जानकारी मिलते ही पुलिस की टीम मौके पर पहुंची और जांच में जुट गई।
भैया क्या मामला हुआ है? एक मिनट।
भैया यहाँ गाड़ी चढ़ा के भाग गया एक व्यक्ति। यहाँ पे गाड़ी खड़ी थी बहुत देर से, हमारे ऊपर सबके ऊपर गाड़ी चढ़ाए, एक लड़के को खींचा नीचे से निकाल के, और हमारी बुआ के ऊपर, हमारी बहन के ऊपर पूरी गाड़ी चढ़ा दी पैर के ऊपर।
क्या? हाँ हाँ हाँ। कितने लोगों को ऊपर चढ़ा दी?
उसने कम से कम चार पांच लोगों के ऊपर गाड़ी चढ़ाई है उसने।
पकड़ नहीं पाए आप लोग?
नहीं पकड़ नहीं पाए, पकड़ने की बहुत कोशिश करी, भागा भी बहुत हूँ भैया, मगर वो आया नहीं हाथ।
का थे? का फोर व्हीलर से था या मोटरसाइकिल था?
नहीं मोटरसाइकिल नहीं, कार थी चार पहिए वाली, नहीं रोक नहीं पाया भैया, एकदम से वो तेज भागा बहुत निकल गया।
तो रोक नहीं पाए उसको? तो आप लोग स्टेशन पर क्या कर रहे थे?
हाँ सामान बेचने आते हैं भैया, अपना सामान बेचने के लिए आते हैं अपना।
हैं?
हाँ हाँ लेटे थे भैया सब।
लेटे बैठे थे आप लोग? भैया क्या मामला हुआ है? एक मिनट।
भैया यहाँ गाड़ी चढ़ा के भाग गया एक व्यक्ति। यहाँ पे गाड़ी खड़ी थी बहुत देर से, हमारे ऊपर सबके ऊपर गाड़ी चढ़ाए, एक लड़के को खींचा नीचे से निकाल के, और हमारी बुआ के ऊपर, हमारी बहन के ऊपर पूरी गाड़ी चढ़ा दी पैर के ऊपर।
क्या? हाँ हाँ हाँ।
तो यूपी के बुलेटिन अपना उत्तर प्रदेश में अभी के लिए बस इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहें AB star news.